हेलो फ्रेंड्स आपको मेरी चैनल कुईन फूड में फिर से स्वागत है तो अगर आप एकी तरह का धोसा खाखा कर बोर हो गए हैं तो आज हम आपके लिए लेकर के आए हैं एक नई रेसिपी, एक नए धोसी की रेसिपी तो ये है चालीदार धोसा तो आज हम चावल के आटे से बनाएंगे तो चलिए स्टार्ट करते हैं सबसे पहले हम यहां ले लेंगे चावल का आटा एक कब भर कर यानि कि एक कटोडी हम ले लिए हैं और यहां एक काजर ले लेंगे यहां धनिया पत्ती ले लेंगे कूछ और देखें एक हरी मिर्च ले लेंगे और एक टीशपून हम चीरा ले लेंगे तो काजर और धनिया को हम काट लेंगे काजर को हम कदुकस करेंगे और धनिया को और मिर्ची को काट लेंगे तो देखें हम काजर को कदुकस कर लिए हैं और धनिया को और मिर्ची को हम बारीक काट लें अच्रह से तो अब हम next बै Fleet बनाइंगे उसके लिए हम ले ले लेंगे एक बाउल उसमें हम ले लेंगे चावल का अटा जो हम निकाल करके रखे थे उसे हम बाउल में डाल देंगे सारा और अब हम इसमें पानी डालेंगे तो इसमें हम देखिए पहले हम एक कटोड़ी पानी डाल देंगे इसमें और थोड़ा सा भी हम पानी डालेंगे आधा कटोड़ी एक ही बार में सारा पानी मत डाल देजिएगा थोड़ा-थोड़ा करके डालिएगा नहीं तो फिर बह अब आपको कंटीनियों हम इसे फेटेंगे ताकि अच्छे से यह मिक्स हो जाए तो दिखिए मिक्स कर लिये हैं अभी हम और फिर थोड़ा सा जेक कर लेंगे दिखिए अभी यह बहुत थीक है इसे हम बहुत पतला करना है और अब हम इसमें डाल देंगे यह सारे चीज जो हम पहले काट करके और कदूकस करके रखिते थी तो देखिए पहले काशल डाल देंगे अबही हम ढालेंगे है दन्याफ पत्ति मेर्च जीरह मेर्च आप इसमें काली मिर्च भी कुट करके डाल सकते हैं क्योंकि हम यहां मिर्ची डाले हैं इसलिए काली मिर्च नहीं डाल रहे हैं आप चाहें तो इसमें काली मिर्च भी डाल सकते हैं लेकिन हम सिर्फ जीरा डाल करके बनाएंगे तो देखें इन सब को डाल करके हम अच्छे से आप इसे मिक्स कर लेंगे और आप सबसे मेरा रिक्वेश्ट है वीडियो को लाइक शेयर किजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और अभी हम नमक डाल देंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग और नमक डालने के बाद भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे तो देखें बैटर को अभी हम इतना पतला रखेंगे लेकिन जरुरत पड़े तो इसमें हम थोड़ा सा और भी पानी मिला सकते हैं बैटर को पतला रखेंगे अगदम और अभी हम पांच मिनट रेष्ट करने रख देंगे कि पांच मिनट बाद इसमें थोड़ा सा और पानी चाहिए नान स्टिक नइंट थोड़ा याँ नॉंस ट्वा ले लेंगे थोडा सा डाला चमच करीब तेल कि अब देखिए हम तेल डालने के बाद एक टिशु पेपर ले लेंगे हुआ हम तफिशह पेपर के साहरे हम आप पर इस तरह से औयल को फैली है और अब हम बैटर को ढाले और अभी हम बैटर को डाल दिंगे तबे पर देखे बैटर कितना पतला है इसी तरह से आपको पतला रखना है ने तो फिर बननी पाएगा अच्छा से तो दिखे हम सारा डाल दिये हैं कितना अच्छा से जालिदार बना है तो इसमें हम ओयल डाल देंगे उपर से और इसे देखें यह कृष्पी हो गया है एक तरफ से अच्छे से हो गया अभी हम से फोल्ड कर लेंगे तो देखें यह जालिदार दुशा बन करके रेडी है इसे हम निकाल लेंगे तो और इक आपको बना करके दिखाएंगे ती रस्पिया घर में जरूर बना करके देखेंगा फ्रिणे गड़ेंसे एा lot to natu को है तो घड़ें feather dewूरण ऊक्षा नर法 भी निपली दिटाओ करेंगे प्लेट में तो देखिए इस तरह से बनकर डी है को सब्स LGBT min to study करेंगे और गर्मा गर्म हम खाएंगे जाली दार धोसा आप बच्ची को देज़े या फिर बड़ों को सब को यह बहुत पसंद आएगा और अगर आप कोई रेस्पी पसंद आया हो तो प्लीज वीडियो को लाइक शेयर कमेंट और चैनल को सब्सक्राइब कर देज़ेगा थैंक यू झाँ झाँ सकते यह पधां जास्गलन कोई डे मेंट कर दो और आंपकर देज़ेगा हो तो कर दो